कक्षा नायंत वाले चात्र अपना इंग्लिस का त्रीमासी परिक्षा का पेपर देख लिजगा इस पेपर का समित तीन गंटे होने वाला है पुनांग पिछत्तर अंक और आपको इस पेपर का पुल सोलिशन इसी वीडियो में मिलने वाला है तो इस पेपर का हमारा पेला कुष्चन दिया सेक्षन ए से कुष्चन नमबर फश्ट कुष्चन नमर फश्ट में आप सभी को एक पेशिस दिया गया है जो आपकी परिक्षा में पांच नमबर का आनी वाला है सबसी पीली आपको एकजाम में पेसिस को सावधानी पुर्वक पल देना है इसको पढ़ने की बाद इसके नीचे आप सभी को पांच कुश्चन दे गए है तो पेला कुश्चन देख लिजगा पेले कुश्चन में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा बी वाला चौता देख लिजगा चौते में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा बाला इन सभी के अंसर आपको एकजाम में पेसिस में से चाट कर लिखना होगा अपने उत्तर पुस्चत का में कुश्चन में 2 देख लिए जगा इसमें भी आप सभी को एक पेसेस दिया गया है जो आपकी परिक्षा में आने वाला पाँच नमबर का तो सबसे भिले आप सभी इस पेसेस को पल देजगा इसको पलने की बाद इसके नीचे पाँच कुश्चन दे गया है पेला कुश्चन आपका दिया पेले कुश्चन में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा C वाला 2006 और दूसरे में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा D वाला और तीसरे में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा A वाला Lex चूति में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा B वाला सिल्वर मेडल और पांच में आप सभी को लिखना होगा D वाला जिससे कुश्च नमर 2 के 5 नमबर यहां से कंप्लेट हो जाएंगे अब आप सभी देख लेज़ेगा सेक्शन B से कुश्च नमर 3 कुश्च नमर 3 में भी आप सभी को एक Paces दिया गया है इस Paces में सबसी पेले आप सभी को लिखना होगा Title Title के बाद आपको लिखना होगा Notes तो इसका अंसर आपको बता देंगे इस वीडियो के Last में किस प्रकास आपको परिक्षा में Title and Notes बना के लिखना है अब आप सभी देख लिजगा Question No.4 Question No.4 के पेले वाले Question में आप सभी को एक Application लिखना होगा Book Bank की तो इसका अंसर भी आप सभी को बता देंगे और इसके और वाले Question में आप सभी को एक Later लिखना है तो इसका अंसर भी आप सभी को बता देंगे अब आप सभी देख लेज़ा कुश्चिन नमर 5 कुश्चिन नमर 5 में क्या करना होगा write an essay on the any of the following topics in 150 words मतलब आपको किसी एक topic पर एक essay एक नीबन लिखना होगा तो आप सभी किसी एक topic पर एक essay एक नीबन याद कर लेज़ेगा और आप सभी देख लेज़ेगा कुश्चिन नमर 6 तो कुश्चिन नमर 6 में आपको क्या करना होगा इस pictures को देखकर इसकी बारे में आप सभी को एक sort paragraph बना कर लिखना है जिससे तीन नमर याद से compare हो जाएंगे तो इसका अंसर भी आप सभी को बता देंगे इस वीडियो के last में अब आप सभी देख लेज़ेगा section C से grammar वाला question नमर 7 वाला question तो इसमें क्या करना होगा इस question में आप सभी को रिक्तिसानों की पूर्ती करके लिखना है जो आपकी परिक्षा में 5 ये नमर के आने वाल है पहला देख लेज़ेगा he is blank engineer तो पहले में लिखना होगा un un आपको पहले का अंसर लगाना है और दूसरे में correct answer आप सभी को लिखना होगा विसेष्ट और तीसरे में correct answer आप सभी को लिखना होगा under चोते में correct answer आप सभी को लिखना होगा is पांचवे में correct answer आप सभी को लिखना होगा because छेटे में correct answer आप सभी को लिखना होगा my अपनी रब को मिलिक कर याद कर लिजिगा और आप सभी देख लिजिगा question number 8 इस question में आप सभी को do us directed करना है मतलब निर्देश के अनुसार इन कुश्यनों के जवाब देना है तो पहला देख लिजगा इस sentence को present tense में बदलना होगा दूसरे sentence को क्या करना है साइक्रम में जवा कर लिखना है तीसरे sentence में क्या करना होगा तो तीसरे sentence को आपको negative में बदलना होगा और चोते सेंटेंस में आपको और पांचवे सिंटेंस में आपको क्या गयना है सोरेट का प्रयोगे करना है और छेटें голें आप सब्लाकर करानी करना है तो सबी के अन्सर आपको बता रेंगे इस वीडियो के लाश्ट में अब आप सबी सेक्सेंग saat से question number 9 देख लिए जगा answer the following question तो ये आपकी परिक्षा में 5 नमर के आने वाले पहला आपका दिया है how old is मारगी दिसमें आपको लिखना होगा B वला 11 years दूसरे आपका दिया दूसरे में correct answer आपको लिखना होगा C वला और तीसरे आपका दिया है तीसरे में correct answer आप सभी को लिखना होगा D वाला चोता देख लिजगा चोते में क्या पूचा है where did Tommy find the book तो इसमें आपको लिखना होगा C वला in his house पांचे में देख लिजगा पांचे में correct answer आपको लिखना होगा D वला strong अब आप सभी कुष्चिन में टेण का A वाला क्युश्चिन देख लिजगा इसमें आप सभी को एक काव्यांस दिया है जो आपकी परेक्षा 153 नंबर का तो इसको आप जब पल देख बाद इसके नीचे आप सभी को तेन प्रदे गया है तो पहले देख लिए पहले में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना होगा एवला सहे नाई और दूसरा कुश्यन देख लिजिगा तो दूसरे कुश्यन में करेक्ट अंसर आप सभी को लिखना है कौन से लिखना है तो लगा लिजिगा ठीके बता देते याप पर इसमें लिख देख लिजगा इसमें एक कावेंस दिया है जो आपकी परिक्षा में आने वला तीन नंबर का तो आप सभी इन पोईम्स की लाइनों को पढ़ने के बाद इसके नीचे तीन कुश्चन दी है पहले कुश्चन में करेक्ट अंसर आपको लिखना होगा वाइंड और दुसरे में करेक्ट अंसर आपको लिखना होगा वी वाला इसके साथ यहां पर हमारा कुश्चन में 11 देख लिजगा अंसर दा फॉलिएंग कुश्चन एनी 5 तो आप सभी को यहां पर 7 कुश्चन दिये मतलब 7 कुश्चन दिये सातों में से सिर्फ आपको 5 कुश्चन के जवाब अंसर लिखना होगा एकजाम में तो इनके अंसर आपको बता देंगे इस वीडियो के लाश्चन में अब आप सभी कुश्चन में 12 देख लिजगा इसमें आपको तीन कुश्चन दिये तीनों में से सिर्फ है दो कुश्चन के जवाब देना है तीरवा कुश्चन देख लिजगा इसमें भी आपको तीन कुश्चन दे तीनों में सिर्फ आपको एक कुश्चन का अंसर देना होगा और आएगे हम चलेंगे तो यहाँ पर देख लिजगा चगुदा परसन न चगुद Remove की बाद आपको पंद्रवा कुश्चन आपका दि पहला कुश्यन पूचे गाता जिसमें एक पेसेस दिया गया था जो आपकी परिक्षय में आने वाला पांच नमबर का तो इनके अंसर देख लिजेगा और आगे हम चलेंगे तो यहाँ पर कुश्यन नमर 2 का अंसर देख लिजेगा ठीके कुश्यन नमर 2 के बाद आगे हम चल आपसे देख लिजेगा कुश्यन नमर 7 के अंसर कुश्यन मर 7 के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को कुश्यन नमर 8 के अंसर यहां से मिल जाएंगे और गुश्यन 9 के अंसर से मिल underside को बता देता हम अगले कुश्यनों के अंसर तो यह हमारा question number 4 का answer हो जाएगा तो अपनी रपकोप में लिख लिजगा जिसमें एक application आपको लिखना होगा ठीके और इसके साथ ही यहाँ पर question number 4 का और वाला का answer देख लिजगा जिसमें एक later आप सभी को लिखना होगा परिक्षा में और आप सभी देख लिजगा question number 5 का answer question number 5 के बाद आगे हम चलने वाले तो आप सभी को question number 6 का answer यहाँ से मिल जाएगा आगे हम चलेंगे तो याँ पर आप सभी देख लेजगा question 11 का पेला दुसरा और दुसरे के बाद तीसरा चोटा पाचवे का अंसर और आप सभी देख लेजगा याँ पर 6 और 7 के अंसर ठीके? और आप सभी देख लिजगा यहां पर कुश्चन में 12 का पेला और दूसरे का अंसर आपको यहां पर दिया है और आगे हम चलेंगे तो आप सभी को तीसरे का अंसर भी यहां से मिल जाएगा और आप सभी को दूसरा एंड तीसरे का अंसर याँ से मिल जाएंगे आगे हम चलने वाले तो आप सभी को चवुदे प्रश्ण का याँ पर पेला और इसका और वालक अंसर याँ से मिल जाएगा और आप सभी को पंदवी कुश्चन का पेला एंड इसका और वाला का अंसर यहां से मिल जाएगा ठीके और आप से भी देख लेजगा सोलवे कुश्चन का पेला एंड इसका और वाला का अंसर तो इस प्रकास से हमने इस कुश्चन पेपर का फुल सोलिशन बता दिया है तो पूरे कुश्चन पेपर को याद कर लेजगा ठीक है मिलते अगले वीडियो में